ये है दिल्ली दर्पण।
भारतीय जनता पार्टी ने नगर निगम में भ्रष्टाचार के नए नए तरीके खोजने शुरू कर दिए हैं। अब दिल्ली नगर निगम अपने अफसरों से उगाही करवा रहा है कि इनके NGO को सीएसआर का पैसा दिया जाए।
आम आदमी पार्टी का काम सदैव बात का बतंगड़ बनाना है।
कोई भी चोर चोरी करने के बाद ये थोड़ा ना कहेगा कि मैं चोर हूँ। जांच करवा लीजिए।
बीजेपी के किसी व्यक्ति का उस NGO से किसी प्रकार का कोई लिंक नहीं है।
आम आदमी पार्टी नेता दुर्गेश पाठक ने जिस NGO को फर्जी बताया था, हम वहाँ भी गए हैं, वहाँ पर वो शख्स भी मिले हैं जो वो NGO चलाते हैं। और इस वक्त हम खड़े हैं योगेश वर्मा केशवपुरम जोन के वो चेयरमैन हैं, इन्हीं के वार्ड में वो NGO भी काम करती है और जो आदेश हुआ है वो भी इन्हीं के जोन से हुआ है। तो हम बात करते हैं योगेश जी, क्यों लगा कि उस NGO को ये उसके फेवर में ये इस तरह का एक लेटर जारी करना चाहिए कि एमसीडी उसको मदद करे फंड करने के लिए?
देखिए, आम आदमी पार्टी का काम सदैव बात का बतंगड़ बनाना है और कुछ नहीं करना है। हमेशा कोई भी विभाग है, चाहे वो केंद्र हो, चाहे वो राज्य सरकार हो, चाहे वो निगम हो, इसमें सीएसआर के माध्यम से सभी विभागों के द्वारा कोई ना कोई काम किए जाते हैं। इससे पूर्व में भी आप देखोगे कि नगर निगम के अंदर बहुत से स्कूल ऐसे थे जहां पर सीएसआर के माध्यम से स्मार्ट रूम बनाए गए और और अन्य काम भी किए जाते रहे हैं। मैं वैसे बताना चाहता हूँ, मेरा उस NGO से किसी प्रकार का कोई लिंक नहीं है। मेरे निगम पार्षद बनने के बाद मेरे पास कुछ लोग आए, उन्होंने कहा कि हम स्कूलों के अंदर जो है स्मार्ट रूम बनाएंगे जिसको मुस्कान कक्ष का नाम देंगे। अब उस उन्होंने मेरे से मिलने से पूर्व वो चार स्कूलों के अंदर मुस्कान कक्ष बना चुके थे। उन्होंने आकर मेरे वार्ड के अंदर भी दो स्कूलों के अंदर मुस्कान कक्ष बनाए। उन्होंने बताया कि हम स्कूलों के अंदर रूम को डेकोरेट करेंगे, उसकी मेंटेनेंस करेंगे, साथ में एक एलईडी टीवी लगाएंगे जिसमें जिसके माध्यम से बच्चों को आज के दिन में नया ज़माना आ चुका है तो टीवी के माध्यम से उनको पढ़ाया जाएगा। और साथ में वो टीचर निःशुल्क एक दे रहे थे जो जिसमें वो वीक बच्चे थे उनको पढ़ाया जाता था। तो इसलिए हम लोगों ने भी कहा कि अच्छी बात है, अगर कोई व्यक्ति अपने आप बढ़कर आगे आता है और वो हेल्प करता है तो उसको करनी चाहिए। और उन्होंने मेरे वार्ड के अंदर भी इस प्रकार बनाए। इवन सुल्तानपुरी के अंदर आम आदमी पार्टी की जो वहाँ की जो काउंसलर थी, उनके वार्ड के अंदर भी उन्होंने स्कूल के अंदर जाके इस प्रकार का जो है मुस्कान कक्ष बनाया। उस वक्त की आम आदमी पार्टी की जो पार्षद थी रा, वो जो राधा राणा, उनके वार्ड के अंदर भी बनाया। तो ये काम वो कर रहे थे, लेकिन बीच में कोरोना आने के बाद में एक एक साल से किसी प्रकार का कोई काम नहीं हो रहा था, प्रत्येक व्यक्ति घर बैठा था। अब वो उसके बाद इन्होंने तुरंत उसके बाद इन्होंने कहा जी हम बारह स्कूलों के अंदर जब ये काम कर रहे हैं तो निगम के हमारे किसी अधिकारी ने उन्होंने कहा कि जब आप इतना अच्छा काम कर रहे हो तो आप हमारे स्कूलों के अंदर और काम कीजिए, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की चाहत होती है कि मेरे आ, मेरे अंडर आने वाले प्रत्येक स्कूल के अंदर अच्छा काम हो सके। तो उस टाइम अधिकारियों ने कहा तो उन्होंने
जब आप कोई किसी NGO को एंटरटेन करते हैं तो क्या देखते हैं, क्या वो इस काबिल है कि जो वो कह रही है वो कर सके? उसे फंड की जरूरत होता तो यही है अभी तक कि फंड अपने आप रेज करते हैं, डिपार्टमेंट कभी किसी को मदद नहीं करता, इस तरह से लेटर नहीं लिखता। ये आम आदमी पार्टी का भी आरोप है कि वो NGO आपके लोगों की थी, बीजेपी वालों की थी, और ये उगाही का नया तरीका है।
देखिए
इस तरह के आरोप आम आदमी पार्टी लगा रही है।
देखिए, सबसे पहले तो मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं, बीजेपी के किसी व्यक्ति का उस NGO से किसी प्रकार का कोई लिंक नहीं है, ना मेरा कोई पर्सनल ताल्लुकात उनके साथ है। अगर मैं उनसे मिला तो केवल स्कूलों के अंदर जब इन्होंने अपने ये काम किए तो मुझसे मिले, वो एक दो बार मिले। लेकिन मैं आपको इतना ज़रूर क्लियर करना चाहता हूँ कि जब कोई उससे पूर्व में भी बारह स्कूलों के अंदर जो उन्होंने लगाए, किसी से कोई पैसा नहीं लिया, निगम का एक रुपया नहीं लगा, उसके बावजूद उन्होंने वहाँ पर टीचर्स तक प्रोवाइड किए, वो भी सब कानूनी रूप से चला है। अब उसके बाद देखिए, मैं आपको बताना मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर निगम ने केवल उनको यही तो कहा है कि आप सीएसआर के माध्यम से कीजिए, अगर आप लाएंगे तो उन्होंने कहा जी आप एक अगर हमें लिख कर देंगे तो हम और अच्छे तरीके से कर पाएंगे। तो सीएसआर के माध्यम से उनको एक लिख कर दिया कि आप अगर इनको फंड देंगे तो हमारे स्कूलों के अंदर इस प्रकार से स्मार्ट रूम बनेंगे। केवल उनका पिछला रिकॉर्ड देखते हुए अगर अधिकारियों ने इस प्रकार कोई कोई काम किया है तो इसमें घोटाला कहाँ से हुआ? क्या कोई फंड आया? अभी तक तो कोई फंड भी नहीं आया। अब अभी तक इसके अंदर किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं हुई। इसके बावजूद वो अपनी जेब से एक दो स्कूलों के अंदर अब फिर लगाने जा रहे हैं, वो भी उन्होंने किसी प्रकार से कोई फंड नहीं लिया है। तो इस प्रकार से केवल लांछन लगाना और भाग जाना, चोर चोर चिल्लाना और भाग जाना, ये आम आदमी पार्टी की फितरत है।
लेकिन अमूमन ऐसा होता नहीं है कि डिपार्टमेंट रिटर्न में कुछ दे, अपने व्यक्तिगत कैपेसिटी पे कोई किसी से रिक्वेस्ट कर सकता है, कुछ कह सकता है, लेकिन इस तरह से सर्कुलर जारी कर देना कि आम आदमी जो निगम अधिकारी हैं वो फंड रेज करके देंगे, ऐसा हो, ऐसा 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 हो,
उनके देखिए, निगम अधिकारी नहीं, निगम अधिकारी कहीं कोई फंड रेज नहीं कर रहे, हमारा कोई अधिकारी कहीं को कोई पैसे नहीं मांगने नहीं जा रहा।
उस उस लेटर का मतलब क्या है?
उस लेटर का मतलब केवल यही है कि इस इस NGO को हमने केवल जो जो एमसीडी ने ऑथराइज किया है कि यहाँ पर स्मार्ट रूम बनाने के लिए ये NGO यहाँ काम कर रही है, वो केवल एक उसकी विश्वसनीयता के लिए वो उन्होंने दिया है। निगम का कोई अधिकारी किसी से कोई पैसे लेने नहीं गया, किसी अधिकारी ने कोई पैसे की बातचीत नहीं करी, लेकिन ये आम आदमी पार्टी ने अपनी तरफ से एक मनगढ़ंत एक स्टोरी बनाकर उसके लिए, क्योंकि उनको प्रतिदिन एक पीसी करनी है, जब पीसी करनी है तो उनको क्या चाहिए, ये वो मसाला क्रिएट करते हैं। एक होता है कि कोई किसी प्रकार का कोई मसाला आना, ये मसाला क्रिएट करते हैं, उसके बाद एक स्टोरी कुक करते हैं, कुक करने के बाद वो जाकर वहाँ परोस देते हैं, फिर चोर चोर चिल्लाते हैं और भाग जाते हैं। आपने इससे पूर्व में भी देखा, उन्होंने तो बारह हजार पन्नों की अंबानी के खिलाफ भी की थी, शीला दीक्षित के खिलाफ भी की थी। प्रतिदिन वो लाके घोटालों के बारे में चर्चा करते हैं, फिर उसके बाद आज तक इन्होंने कुछ प्रूव तो किया ही नहीं। तो ये केवल झूठी बातें फैलाना, इस प्रकार की बातें करके भ्रम फैलाकर जो बच्चों का भविष्य है वो खराब कर रहे हैं। अगर एमसीडी के अंदर इस प्रकार के स्मार्ट रूम बन जाएंगे, वो बच्चों को अगर हम अच्छी शिक्षा दे पाएंगे तो इसमें इनका क्या जा रहा है। वो सीएसआर पैसे दे रही है, लेकिन वो नहीं चाहते कि दिल्ली स्टार जो वो अपने ढोंग अलापते हैं हमेशा कि हमने अपने स्कूल अच्छे बनाए, क्योंकि आज एमसीडी के स्कूल बहुत तरक्की कर रहे हैं। वो आज उनको तकलीफ होती है जब अच्छे एमसीडी के स्कूलों के अंदर वहाँ पर इस प्रकार के स्मार्ट रूम बनते हैं। आप मेरे साथ चलिए एनडीपीएल के अंदर, एनडीपीएल ने मेरे से उससे पूर्व में वहाँ पर दो स्मार्ट रूम बनाए हुए हैं। एच ब्लॉक स्कूल में चले जाइए, वहाँ उन्होंने स्मार्ट रूम वो स्मार्ट बोर्ड दिए हुए हैं। तो वो किसने दिए? तो क्या उसके लिए भी एनडीपीएल से हमारी कोई किसी प्रकार की कोई घूस ले ली? अरे भाई, सीएसआर फंड होता है, उस सीएसआर फंड के माध्यम से प्रत्येक विभाग कहीं ना कहीं अच्छे काम करने के लिए ये काम करता है। और सीएसआर का मतलब ही केवल यही होता है, हाँ, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी
और ये तो कानूनन, आज कानूनन ये बाउंड है इस प्रकार के काम करने के लिए, मैंडेटरी है कि वो लोग सीएसआर के माध्यम से जाकर किसी सरकारी विभाग के अंदर जाके काम करें।
मैंडेटरी है।
आज आज दिल्ली सरकार आज आज वो पानी नहीं दे पा रही, लेकिन वो टीपीडीडीएल के ऊपर दबाव बना रही है कि आप पानी के प्लांट लगाइए। वो क्यों लगा रहे हैं? क्यों सीएसआर के माध्यम से? तो क्या आज आज अगर एक तरफ मैं कहूं कि दिल्ली सरकार ने घोटाला किया है तो उसके लिए भी ये जांच होनी चाहिए। फिर आज दिल्ली सरकार <coughs> विभिन्न सीएसआर के माध्यम से जगह जगह काम करवा रही है, आप पानी पूरा दे नहीं पा रहे, लेकिन आपने वजीरपुर इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर प्लांट लगाया, वो वो आपने एनडीपीएल के माध्यम से लगाया है, तो उसके उसका मतलब क्या है? उसकी भी जरा सूचना देना। उसके लिए दुर्गाश दुर्गेश पाठक क्यों नहीं बोलते?
अच्छा, ठीक बात है कि लेकिन आपको लगता है कि ये गलत लगा रहे हैं, झूठ कह रहे हैं और खाली कुक कर रहे हैं स्टोरी को, आप उनके दबाव में आकर के इस तरह के फैसले फिर वापस क्यों लेने पड़ रहे हैं? अभी मेरी डीसी साहब से बात हुई है, उन्होंने कहा कि जैसे ही कंट्रोवर्सी हुई है हमने उस आ, उसको ड्रॉप कर दिया है।
नहीं नहीं नहीं, देखिए मैं थोड़ा सा इसमें फिर क्लियरिफाई कर दूं, मैं बाकी तो अधिकारियों से बात करूंगा, मुझे नहीं मालूम क्योंकि ये कमिश्नर ऑफिस से ही ऑर्डर था, ये ये डीसी ऑफिस से ही ऑर्डर था, इसके अंदर हमारा किसी प्रकार से कोई भी लेन देन नहीं था, कोई बातचीत नहीं थी। लेकिन जो मुझे पता चला है, बीइंग ए चेयरमैन मैंने इसकी इंक्वायरी करी है, मैं आपको बताना चाहता हूँ केवल और केवल अभी भी यही कहा गया है कि सीएसआर के माध्यम से आज भी स्मार्ट रूम बनाए जाएंगे। वो इनको तकलीफ थी अगर कि NGO के माध्यम से।
ऐसा कोई रास्ता हो सकता है कि किसी NGO को बीच में न डाला जाए और सीधा कोई ऐसी व्यवस्था बन जाए?
बिल्कुल हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। देखिए आज भी वही NGO जाकर अगर लगाए, अपने फंड से लगाए, और उसके बाद और कितनी सीएसआर हैं जो आकर जगह जगह जाकर लगा रही हैं। मेरी खुद सीएसआर के माध्यम से हमने पार्क अडॉप्ट करवाए हैं सीएसआर के माध्यम से, कि हमारा मतलब ये है कि जनता को हम ज़्यादा से ज़्यादा इस प्रकार की सुविधाएं दे सकें। आज अगर किसी प्रकार का फाइनेंशियल क्रंच एमसीडी के अंदर था तो उस फाइनेंशियल क्रंच के अंदर आपने देखा कि हमने सीएसआर के माध्यम से कितना बड़ा हमने वहां पर वेस्ट एनर्जी प्लांट लगाया है। जखीरा के नीचे आप चले जाइए, वो भी सीएसआर के माध्यम से ही है। वहां हमने गीला कूड़ा और सूखा कूड़े को अलग कर रहे हैं, तो क्या उसके ऊपर भी आरोप लगाएंगे कि कूड़ा बेचा जा रहा है? अरे भाई, दिल्ली की सफाई हो रही है, दिल्ली में काम हो रहा है, आपको दिल्ली में तरक्की होते हुए दिखती अच्छी नहीं लगती तो आप उसको एक घोटाले का रूप दे देते हो कि अगर आपको लगता है कि कोई भी अच्छा काम हो रहा है तो उसको रोका कैसे जाए, ये रोकने का काम किया जा रहा है और कुछ नहीं किया जा रहा।
तो बिल्कुल ये थे योगेश शर्मा जोन चेयरमैन, जिनका साफ साफ कहना है कि कहीं कोई घोटाला नहीं है। सीएसआर एक्टिविटी अगर होती रहती हैं तो यह जनसेवा के कार्य भी चलते रहते हैं और ऐसे कई कार्य उस NGO ने भी किए हैं। जगह जगह उन्होंने स्मार्ट क्लास लगाए हैं, जिनको देख करके उनके फेवर में उनकी विश्वसनीयता को बढ़ाने के लिए या दिखाने के लिए एक लेटर जारी किया गया था। इसमें कहीं कोई नगर निगम का अधिकारी शामिल नहीं था, सिर्फ वो सीधे अप्रोच कर सके और जो सीएसआर जो बजट होता है वो हासिल कर सके, इस उद्देश्य से NGO की मदद करने के उद्देश्य से इस तरह का एक लेटर जारी किया था। और आम आदमी पार्टी पे ये आरोप लगा रहे हैं कि वो झूठ को बढ़ावा दे रही है, मनगढ़ंत आरोप लगा रही है और यही जो आरोप था वो भी इसी कड़ी का एक हिस्सा है। कैमरामैन लोकेश के साथ Rajender Swami, Delhi Darpan TV.